नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel पर। तो दोस्तों, rajsthan ptet College Counseling 2024 को लेकर आप सबके लिए दोस्तों इस समय की बहुत बड़ी अपडेट है। आज आपकी लास्ट डेट है फर्स्ट लिस्ट की रिपोर्टिंग और फीस की कल लास्ट डेट थी दोस्तों, यानी कि अब दोस्तों सेकंड लिस्ट की प्रक्रिया शुरू होगी। इसी बीच आप सबके लिए आज बहुत बड़ी अपडेट आ रही है। काफ़ी सारे सैकड़ों विद्यार्थियों को कमेंट आ रहे हैं कि सर मुझे मनपसंद कॉलेज नहीं मिली है, मैंने एडमिशन ले लिया है, मैं क्या करूं। तो दोस्तों एक तो आप पूरा वीडियो देख लिया करें, आप आधा अधूरा वीडियो देखते हो इसके बाद आपको डाउट रह जाता है। अगर आप पूरा वीडियो देखोगे दोस्तों कोई भी डाउट नहीं रहेगा। तो आप शुरू से लास्ट तक पूरा वीडियो देखा करें। फ्रेश कॉलेज चॉइस क्या है, कैसे आप फ्रेश कॉलेज चॉइस भर सकते हो, द्वारा काउंसलिंग का मौका किन किन छात्रों को मिलेगा, सेकेंड लिस्ट को लेकर, नया कैलेंडर को लेकर जो बोर्ड के अध्यक्ष हैं उनकी तरफ से क्या अपडेट है दोस्तों, आलोक चौहान की तरफ से। तो चलिए आपका ज़्यादा समय न लेते वीडियो स्टार्ट करते हैं। चैनल से पहली बार जुड़े हैं तो आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। rajsthan ptet B.Ed चार वर्षीय दो वर्षीय की लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले चैनल के माध्यम से प्राप्त हो सके। तो दोस्तों युवा शिक्षा समाचार, दैनिक भास्कर, जोधपुर, शुक्रवार आज की अपडेट है दोस्तों। क्या अपडेट है चलिए वो देख लेते हैं। BMOU ने वेबसाइट में अपवर्ड मूवमेंट का लिंक हटा दिया है। 28 जुलाई से रीचॉइस लिंक एक्टिवेट होने की संभावना, यानी कि रीचॉइस लिंक, और रीचॉइस लिंक क्या होता है दोस्तों उसके बारे में बात करूंगा। पीटीटी में बदलाव हुआ है, अपवर्ड मूवमेंट नहीं होगा, कॉलेज बदलने के लिए भरवाएंगे फ्रेश चॉइस, यानी कि अब अपवर्ड मूवमेंट का ऑप्शन आपसे आपको देखने को नहीं मिलेगा, अपवर्ड मूवमेंट को हटा दिया गया है। कॉलेज बदलने के लिए आपको भरवाएंगे फ्रेश चॉइस, यानी कि अगर आपको कॉलेज बदलना है तो उसके लिए दोबारा से जब रीकाउंसलिंग होगी, रीचॉइस होगी दोस्तों, या सेकंड काउंसलिंग होगी, तो उसमें आप फ्रेश चॉइस दोबारा से भर सकते हो, यानी कि दोबारा से फीस आपको जमा नहीं करानी होगी। अगर आपने पाँच हज़ार रुपये देकर पहले ही काउंसलिंग करा रखी है तो आपको सिर्फ उसमें कॉलेज फ्रेश चॉइस भरनी होगी, यानी कि उसके लिए कोई शुल्क भी नहीं लगेगा। तो आप उसमें दोबारा से आप अपनी कॉलेज चॉइस भर सकते हो। जैसे कि आपको एक नंबर पर जो कॉलेज मिली है उसमें आप एडमिशन नहीं लेना चाहते हैं, आपने फ़ीस भले ही जमा करा दी है बाईस हज़ार रुपये, उसके बावजूद भी दोस्तों आप उसमें फ्रेश चॉइस भर सकते हो, दोबारा से कॉलेज ऊपर नीचे कर सकते हो और फिर आपको मेरिट के हिसाब से या नंबरों के हिसाब से आपको कॉलेज चॉइस दी जाएगी। इसी प्रकार से दोस्तों आपका जिन छात्रों को फर्स्ट लिस्ट में कॉलेज नहीं मिली है, कहीं पर भी कॉलेज नहीं मिली है, उनको ली, उनके लिए भी दोस्तों बोर्ड की तरफ से मौका दिया जाएगा। और वो द-, वो, वो विद्यार्थी जो रिपोर्टिंग से चूक चुके हैं, क्योंकि फाइनल ईयर के कुछ विद्यार्थियों के रिजल्ट नहीं आए विश्वविद्यालय के, ऐसे में दोस्तों जो काउंसलिंग कराने वाले विद्यार्थी उनका रिजल्ट नहीं होने से वो रिपोर्टिंग नहीं करा पाए हैं। तो ऐसे में दोस्तों दूसरे राउंड में यानी कि सेकंड लिस्ट में कई विश्वविद्यालय रिजल्ट में देरी के कारण कॉलेजों में रिपोर्टिंग नहीं करा पाने से अभ्यर्थियों को काफ़ी राहत मिल पाना संभव है। इन अभ्यर्थियों को द्वारा कॉलेज चॉइस बनने का मौका मिलेगा, जिससे नया बीएड कॉलेज आवंटित हो जाएगा। यानी कि जिनको दोस्तों यहाँ पर रिपोर्टिंग नहीं कराई है उनके लिए मौका दिया जाएगा। और ये देख सकते हैं बोर्ड के अध्यक्ष का क्या बयान है।
एक या दो दिन में बदलाव का नोटिफिकेशन जारी होगा। पीटीटी में ऑल राजस्थान चॉइस के कारण कुछ अभ्यर्थियों को दिक्कतें जरूर आई हैं, इसके कारण से अपवर्ड मूवमेंट का लिंक हटा दिया गया है। अगले एक या दो दिन में नए बदलाव का नोटिफिकेशन जारी होगा, यानी कि कभी भी दोस्तों आपका एक या दो दिन के अंदर नया कैलेंडर आ जाएगा। आज लास्ट डेट है दोस्तों पीटीटी की जो रिपोर्टिंग हो रही है फर्स्ट लिस्ट की 26 तारीख और के 25 तारीख कल आपकी दोस्तों फीस की लास्ट डेट थी। तो पीटीटी की काउंसलिंग प्रक्रिया में बड़ा बदलाव हुआ है इस साल। पीटीटी काउंसलिंग में अपवर्ड मूवमेंट की प्रक्रिया की बजाय अभ्यर्थियों से कॉलेज बदलने के लिए वापस फ्रेश चॉइस भरवाई जाएंगी। अगर आप कॉलेज बदलना चाहते हैं तो आपको दोबारा से उसमें कॉलेज बदलनी होगी, भले ही आपने बाईस हज़ार रुपये फ़ीस जमा करा दी हो या फिर आपको आपने बाईस हज़ार रुपये फ़ीस जमा नहीं कराई हो, या फिर दोस्तों आपको पर पहली लिस्ट में कहीं पर भी कॉलेज नहीं मिला हो, आप फ्रेश चॉइस भर सकते हैं, यानी कि कॉलेज में दोबारा से उसमें कॉलेज भर सकते हैं। 28 जुलाई से वेबसाइट पर रीचॉइस का लिंक एक्टिवेट होगा। जैसा कि मैंने भी अपडेट किया था कि 28 जुलाई के आसपास आपको रीचॉइस या सेकंड काउंसलिंग का ऑप्शन मिलेगा। अब काफ़ी सारे स्टूडेंट ऐसे हैं दोस्तों जिन्होंने बिल्कुल भी काउंसलिंग प्रक्रिया में भाग नहीं लिया है, यानी कि पहले काउंसलिंग नहीं कराई है, तो उनके लिए भी बोर्ड इस बार मौका दे सकता है। पाँच हज़ार रुपये देकर आप दोबारा से रजिस्ट्रेशन कराकर दोस्तों री काउंसलिंग या सेकंड काउंसलिंग में भाग ले सकते हैं। तो अपवर्ड मूवमेंट के बाद भी दोस्तों बीएमयू ने 21 से 26 जुलाई तो पहले आप लिंक दोस्तों अब आपको दोबारा से कॉलेज चॉइस भरने का ऑप्शन दिया जाएगा। अगर बात करें ओवरऑल दोस्तों चार वर्षीय और दो वर्षीय बीएड में दोनों में जो सीटें हैं एक लाख छप्पन हज़ार से ज़्यादा सीटें हैं, एक लाख नौ हज़ार सीटें तो आपकी दो वर्षीय बीएड में हैं। तो दोस्तों आपको दोबारा से कॉलेज चॉइस भरने का ऑप्शन मिलेगा। अगर आपसे कोई गलती हुई है, आपने कॉलेज भरने में गलती की है तो आप उसे सुधार कर सकते हैं। आपको मनपसंद कॉलेज नहीं मिली है तो उस मनपसंद कॉलेज को दोबारा से भर सकते हैं। जब आपकी सेकंड लिस्ट आएगी दोस्तों तो आपको मेरिट के अनुसार यानी कि आपके नंबरों के अनुसार कॉलेज दे दी जाएगी। तो जिन अभ्यर्थियों को पहली लिस्ट में कॉलेज नहीं मिली है कहीं पर भी, या फिर पहली लिस्ट में कॉलेज तो मिल गई है लेकिन दूर मिली है, तो वो भी विद्यार्थी इसमें शामिल हो सकते हैं। या फिर जिन्होंने रिपोर्टिंग नहीं कराई है दोस्तों, कॉलेज फाइनल ईयर का रिजल्ट नहीं आने से, तो वो भी दोबारा से कॉलेज चॉइस भर सकते हैं। और इसके अलावा जिन्होंने बिल्कुल ही काउंसलिंग नहीं कराई थी, पाँच हज़ार रुपये रजिस्ट्रेशन की जो फीस थी उसको देकर उनको भी एक बार बोर्ड मौका दे सकता है। तो ये है अपडेट दोस्तों। अपवर्ड मूवमेंट को अब हटा दिया गया है, अब आपका अपवर्ड मूवमेंट नहीं होगा, यानी कि री चॉइस आपसे भरी जाएंगी। अपवर्ड मूवमेंट को स्थगित कर दिया गया है, पहले ही अपडेट किया था, देख सकते हैं अपवर्ड मूवमेंट का लिंक नहीं है। काउंसलिंग के बाद जो आपकी रिपोर्टिंग की लास्ट डेट है दोस्तों वो आपकी 26 तारीख है आज, और फीस जमा कराने की कल डेट निकल चुकी है। यानी कि दोस्तों अब आपका सेकंड लिस्ट का प्रक्रिया 28 तारीख से शुरू होगी। कट ऑफ की बात करें तो देखिए फर्स्ट लिस्ट की तुलना में सेकंड लिस्ट में कट ऑफ में 20 से 30 अंक कट ऑफ गिरेगी, क्योंकि सीटें अभी काफ़ी ज़्यादा खाली हैं। नब्बे हज़ार सीटों के आसपास अपडेट है कि सीटें भर चुकी हैं और उससे कम। तो अभी दोस्तों आपका एडमिशन लगभग दोस्तों आपकी साठ से सत्तर हज़ार सीटों पर होगा, जिसकी सेकंड लिस्ट आएगी दोस्तों। सेकंड लिस्ट आने के बाद आपकी थर्ड लिस्ट भी आएगी। तो रीचॉइस के लिए तैयार रहें दोस्तों। आशा करता हूँ आपके सारे डाउट इस वीडियो में क्लियर हो गए होंगे। अगर फिर भी डाउट क्लियर नहीं हुए तो कमेंट कर सकते हैं। बाकी दोस्तों मैं आपको बता दूँ, अट्ठाईस तारीख से आपका रीचॉइस का फॉर्म भरे जाएंगे, यानी कि रीचॉइस आप कर सकते हो। यहाँ पर लिंक आ जाएगी। अभी देखिए आज लास्ट डेट है, इसके बाद एक या दो दिन में बोर्ड के अध्यक्ष ने कहा है कि नया कैलेंडर जारी कर देंगे। यहाँ पर नया कैलेंडर आ जाएगा और उसी के हिसाब से सेकंड लिस्ट की प्रक्रिया शुरू होगी। सेकंड लिस्ट में दोस्तों आपको बता दूं अगस्त तक ही जारी हो पाएगी, क्योंकि कॉलेज चॉइस भरने के लिए तीन से चार दिन का समय मिलेगा। तो ये महीना तो आपका कॉलेज चॉइस में ही निकल जाएगा या सेकंड लिस्ट की काउंसलिंग में निकल जाएगा दोस्तों। इसके बाद सेकंड लिस्ट आपकी अगस्त में ही जारी होगी, यानी कि अगस्त तक का वेट करना होगा। नया कैलेंडर जैसे ही आता है तो मैं आपको अपडेट कर दूंगा। उसके लिए आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना दोस्तों। कोई भी डाउट है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। कल काफ़ी सारे स्टूडेंट के कमेंट आ रहे थे कि सर नेक्स्ट जो पीटीटी का एग्ज़ाम है वो कब तक होगा, यानी कि जो नेक्स्ट 2025 का पीटीटी एग्ज़ाम है वो कब तक होगा। तो आपको बता दूं उसको लेकर मैं जल्द ही आपके लिए वीडियो लेके आने वाला हूं। उसके लिए आपको चैनल से जुड़ना पड़ेगा। नेक्स्ट पीटीटी 2025 में क्या-क्या बदलाव होंगे, सिलेबस में क्या बदलाव होगा और नेक्स्ट पीटीटी 2025 में आपको दोस्तों क्या-क्या नियम देखने को मिलेंगे, क्या इसमें नेगेटिव मार्किंग को किया जाएगा। ऐसी काफ़ी सारी अपडेट आ रही है कि अगले साल से पीटीटी बीएड में नेगेटिव मार्किंग होने वाली है, तो उसको लेकर भी बात करें, क्योंकि इससे पहले जब शुरुआत में जब बीएड के पेपर होते थे 2011-12 में, तब दोस्तों इसमें नेगेटिव मार्किंग होती थी, लेकिन बाद में इसमें से नेगेटिव मार्किंग को हटा दिया गया और एक बार फिर से अब चर्चा चल रही है कि नेगेटिव मार्किंग लागू हो सकती है। तो उसको लेकर मैं अलग से आपके लिए वीडियो लाने वाला हूँ, उसमें फुल डिस्कस करेंगे सिलेबस से लेकर फॉर्म तक और एग्जाम तक। तो उसके लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा। बाकी अपडेट के लिए आप चैनल से जुड़े रहें। जय हिंद, वंदे मातरम।